नमस्कार दोस्तों, मैं आपका अपने चैनल HVS Studies में स्वागत करता हूं। इस वीडियो में आपके लिए SSC MTS के क्वेश्चंस लेकर आ गया हूं जो अभी रिसेंटली एग्जाम में पूछे जा रहे हैं। उन सब क्वेश्चंस को हम यहां पर डिस्कस करेंगे, उसके आसपास की सारी डिटेल हम लेते हुए यहां पर चलेंगे। अगर रिपीट करता है क्वेश्चन और उसके आसपास की डिटेल भी पूछी जाए तो आपको पता हो। अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो आपसे अनुरोध है चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो लाइक करके जरूर जाइएगा। आज के पहले क्वेश्चन की बात करें, when Ramon Magsaysay award start, तो ये क्वेश्चन आया हुआ है। आंसर यहां पर हो जाएगा रमन मैग्सेसे अवार्ड को 1957 से देना स्टार्ट किया गया था और भारत के विनोबा भावे जी को पहला ये अवार्ड 1958 में दिया गया था। मदर टेरेसा को भी अवार्ड मिला है 1962 में, ये बात भी आपको याद रखनी है, एग्जाम में पूछी जा सकती है। और आपसे अगर पूछा जाए इंडियन, पहली इंडियन वुमेन कौन है जिनको यह अवार्ड दिया गया है, तो 1974 में यह अवार्ड मिला है। ठीक है, यहां पर बात की जाए फिलीपींस के जो प्रेसिडेंट थे उनकी याद में रमन मैग्सेसे अवार्ड दिया जाता है और इसको ही एशिया का नोबेल प्राइज भी कहते हैं। यहां पर मैंने कुछ और ऑप्शन लिखे हुए हैं, जैसे कि 1929 इसमें इसमें ऑस्कर अवार्ड को देना स्टार्ट किया गया था। 1954 में किस अवार्ड को, भारत रत्न अवार्ड को देना स्टार्ट किया गया था। और 1951 में मिस वर्ल्ड अवार्ड देना स्टार्ट किया गया था और 1952 में मिस यूनिवर्स अवार्ड को देना स्टार्ट हुआ था। ठीक है, आगे बात करें, अगला क्वेश्चन है विक्रमशिला विश्वविद्यालय फाउंडेड बाय, क्वेश्चन आया है तो आंसर यहां पर हो जाएगा विक्रमशिला विश्वविद्यालय कुमार गुप्त द्वारा बनाया गया था। ठीक है, ये आपको याद रखना है। अगर आपसे नालंदा, वो आपसे नालंदा विश्वविद्यालय पूछ लिया जाए तो आप क्या बोलेंगे, तो आप बोलेंगे धर्मपाल द्वारा उसको बनाया गया था। ठीक है, चलिए आगे बात करें, अगला क्वेश्चन है fifteenth twenty G twenty summit organise at, तो फिफ्टींथ जो जी ट्वेंटी समिट थी ये कब हुई थी, ये 2020 में ऑर्गेनाइज कराई गई थी। तो 2020 में 15वीं जी ट्वेंटी समिट कहां ऑर्गेनाइज हुई थी, तो आंसर हो जाएगा सऊदी अरेबिया में, सऊदी अरब में इसको कराया गया था। ठीक है, यहां पर मैंने लिस्ट लगा रखी है, देखिए 15वीं जो कि 2020 में हुई थी, इसकी प्रेसिडेंसी किसके पास थी, सऊदी अरब के पास थी। ठीक है, यहां पर बात की जाए 2021 की प्रेसिडेंसी किसके पास है, जी ट्वेंटी की, तो आंसर हो जाएगा इटली के पास है, जो कि इटली में सारे जो भी जी ट्वेंटी की बैठक है वो सारी यहीं पर ऑर्गेनाइज कराई जाएगी। इंडोनेशिया में अगले साल ऑर्गेनाइज होगी 2022 में, जो कि 17वें नंबर की होगी, और 18वें 2023 में भारत में ऑर्गेनाइज करवा कर, कराई जाएगी जी ट्वेंटी की जो भी समिट है, कोई सी भी, मतलब फाइनेंस हो, फाइनेंस वाली बैठक हो या फिर एनवायरनमेंट वाली बैठक हो, कोई सी बैठक इंडिया में 2023 में ऑर्गेनाइज होगी। ब्राजील, ब्राजील करेगा 2024 में। ठीक है, चलिए आगे बात करें। अगला क्वेश्चन है, who won golden boot award in 2018 FIFA world cup. तो 2018 का क्वेश्चन पूछा गया है, अगर आपको पता है तो ठीक है, नहीं तो आप आगे बढ़े। यहां पर पूछा, पूछा गया है गोल्डन बूट अवार्ड किसको दिया गया है 2018 में। तो 2018 का जो फीफा वर्ल्ड कप है वो हुआ कहां था? वो हुआ था रशिया में। और उसे जीता कौन था? तो फ्रांस जीता था सेकंड टाइम, पहले भी जीत चुका है फ्रांस, और अब सेकंड 2018 में सेकंड टाइम क्रोएशिया को हराकर ये जीत गया था। ठीक है, तो फ्रांस जीता था, गोल्डन बूट अवार्ड दिया गया था हैरी केन को। ठीक है, यहां पर बात की जाए तो हैरी केन ने 6 गोल किए थे, सबसे ज्यादा गोल थे, इसलिए इनको गोल्डन बूट अवार्ड दिया गया था। अब आपसे यह पूछा जा सकता है कि 2018 में फीफा हुआ, वो रशिया में हो गया, लेकिन 2022 में अब ऑर्गेनाइज होने वाला है तो कहां होगा? तो कतर, एशिया का एक देश है, खाड़ी देश है कतर, वहां पर ऑर्गेनाइज कराया जाएगा। यह बात आपको याद रखनी है। कतर की राजधानी दोहा है। आगे बात करें, अगला क्वेश्चन है, when UNESCO announced world heritage site to Konark Surya Mandir. तो कोणार्क सूर्य मंदिर को यूनेस्को ने वर्ल्ड हेरिटेज साइट का दर्जा कब दिया है? तो आंसर यहां पर हो जाएगा, इसको दिया है 1984 में। 1984 में यूनेस्को ने कोणार्क को, कोणार्क का जो सूर्य मंदिर है उसको वर्ल्ड हेरिटेज साइट का दर्जा दिया है। भारत के इस समय 40 ऐसी 40 ऐसी जगह हैं जिनको वर्ल्ड हेरिटेज साइट का दर्जा मिला हुआ है। ठीक है, चलिए आगे बात करें, और लास्ट वाली कौन सी है? तो हड़प्पा की गुजरात में साइट है, उसको दिया गया है। ठीक है, आगे बात करते हैं। तो यहां पर जो कोणार्क सूर्य मंदिर है ये किसके द्वारा बनाया गया? तो राजा नरसिंह प्रथम के द्वारा इसको बनाया गया। किस शैली में बनाया गया? तो कलिंग आर्किटेक्चर आर्किटेक्चर स्टाइल में इसको बनाया गया था। आगे बात करें, अगला क्वेश्चन है, which article give power to president for ordinance. तो आंसर यहां पर हो जाएगा, प्रेसिडेंट को ऑर्डिनेंस निकालने की पावर कौन सा आर्टिकल देता है? तो आंसर होगा वन टू थ्री, एक दो तीन, बस काउंट किया और हो गया। इस तरीके से ट्रिक करके कुछ याद कर लीजिए। तो अगर मान लो जो सरकार चला रहे हैं उनको कोई ऐसा बिल विल पास कराना है जो छह महीने के, के लिए सिर्फ पास किया जाएगा प्रेसिडेंट के द्वारा, और पास करके रूल बन जाएगा, उसके बाद वो छह महीने बाद निरस्त भी हो जाएगा अगर अगली संसद में इसको परमानेंटली पास नहीं कराया गया शेड्यूल वाइज, पहले लोकसभा फिर राज्यसभा फिर उसके बाद प्रेसिडेंट साइन। अगर ये प्रोसेस नहीं हुआ तो दोबारा से फिर ये कैंसिल हो जाएगा, फिर वही वेट करना पड़ेगा। तो प्रेसिडेंट के पास पावर है ऑर्डिनेंस निकालने की, तो ये है 123 आर्टिकल इसको पावर देता है। यहां पर बात की जाए तो प्रेसिडेंट साहब जी जो कि किन किन आर्टिकल से उनका लिंक है, तो आर्टिकल बावन कहता है, 52 कहता है कि भारत का एक प्रेसिडेंट होगा। आर्टिकल 53 कहता है एग्जीक्यूटिव पावर, सारी एग्जीक्यूटिव पावर प्रेसिडेंट के पास होगी। 54 कहता है इलेक्शन ऑफ प्रेसिडेंट होगा, प्रेसिडेंट का इलेक्शन होगा। और आर्टिकल 55 कहता है कि किस तरीके से प्रेसिडेंट का इलेक्शन कराया जाएगा, इसको बताया गया है यहां पर। आर्टिकल 56 में टाइम बताया गया है कि प्रेसिडेंट साहब का कितना टाइम होगा, मतलब पांच साल का होता है भारत में। तो 57, आर्टिकल 57 री इलेक्शन को बताता है किस तरीके से रीइलेक्ट हो सकते हैं प्रेसिडेंट साहब। आर्टिकल 58 क्वालिफिकेशन बताता है प्रेसिडेंट साहब की, और आर्टिकल 60 बताता है किस तरीके से कौन ओथ दिलाएगा। तो हमारे सुप्रीम कोर्ट के जो चीफ जस्टिस होते हैं वो इनको ओथ दिलाते हैं, शपथ दिलाते हैं। और आर्टिकल इकसठ में इनका इंपीचमेंट, मतलब इनको हटाने की प्रोसेस बताई गई है। आगे बात करें तो अगला क्वेश्चन है हेमिस नेशनल पार्क लोकेटेड। तो अभी देखिए, पहले अगर आपसे पूछा जाए 2019 से पहले, मतलब 2018 में मान लीजिए पूछा जाता कि हेमिस नेशनल पार्क कहां पर लोकेटेड है, तो आप क्या कहते हैं? आप कहते हैं ये जम्मू कश्मीर में लोकेटेड है। लेकिन अब इस समय हेमिस नेशनल पार्क कहां पर है? लद्दाख में है, क्योंकि 2031 अक्टूबर 2019 को भारत सरकार ने जम्मू कश्मीर और लद्दाख को अलग अलग यूनियन टेरिटरी बना दी थी। तो लद्दाख के अंतर्गत आता है हेमिस नेशनल पार्क, और यह भारत देश का सबसे बड़ा नेशनल पार्क है। आगे बात करें तो यहां पर मैंने लिस्ट लगा दी है बड़े और छोटे की। जैसे लार्जेस्ट नेशनल पार्क कौन सा है? हेमिस नेशनल पार्क। कहां पर है? लद्दाख में है। स्मॉल नेशनल पार्क कौन सा है? South Button Island National Park, जो कि है कहां पर? अंडमान निकोबार में है। लार्जेस्ट वाइल्ड लाइफ सेंचुरी कहां पर है? तो रन ऑफ कच्छ गुजरात में है। और स्मॉलेस्ट वाइल्ड लाइफ सेंचुरी कहां पे है? बोर टाइगर रिजर्व, जो कि महाराष्ट्र में है। आपसे एग्जाम में पूछी जा सकती है। आगे बात करें, अगला क्वेश्चन है when permanent settlement agriculture system begins. तो आंसर यहां पर हो जाएगा परमानेंट सेटलमेंट एग्रीकल्चर सिस्टम में किसने किया था, किसने स्टार्ट किया था? तो आंसर यहां पर हो जाएगा 1793 में स्टार्ट हुआ था लॉर्ड कॉर्नवालिस के द्वारा। ठीक है, आपसे पूछा जा सकता है, आपको ये बात याद रखनी है। आगे बात करें, अगला क्वेश्चन है which which India neighbour country less according to area. तो किस किस कंट्री का, नेबर कंट्री का भारत में, भारत के बगल जो पड़ोसी देश है उनका सबसे छोटा एरिया है। तो ऑप्शन के अकॉर्डिंग अगर हम, अगर हम चले तो भूटान इसका आंसर सही हो जाएगा। ठीक है, भूटान यहां पर सही आंसर है। लेकिन अगर आपको मालूम होगा एशिया का सबसे छोटा देश होता है मालदीव। अगर मालदीव ऑप्शन में होता तो मालदीव आप लगाते, भूटान नहीं लगाते। लेकिन ऑप्शन जो दे रखे हैं उसके अकॉर्डिंग भूटान सबसे छोटा देश है, भारत का पड़ोसी। सबसे बड़ा पूछा जाता तो, सबसे बड़ा अगर आपसे पूछा जाता तो आप चाइना को बोलते हैं, आपको भी मालूम है। दूसरे नंबर में अगर आपसे पूछा जाता तो आप पाकिस्तान, फिर अफगानिस्तान, फिर बांग्लादेश, इस तरीके से सीक्वेंस चलता है। आगे बात करते हैं, तो यहां पर आप देख सकते हैं आंसर लगा रखा है। अगला क्वेश्चन है हरिजन सेवा संघ स्टेब्लिश्ड, तो आंसर हो जाएगा हरिजन सेवा संघ को महात्मा गांधी जी ने छुआछूत की जो आदत थी भारत में उसको कम करने के लिए इस संघ की स्थापना की थी, जिसमें हरिजन, हरिजन उनको कहा था जिनके खिलाफ लोग छुआछूत वगैरह करते हैं, जो बोला जिन्हें नीची कास्ट वगैरह लोग कहते हैं, ऐसा तो कुछ वैसा होता नहीं है। तो उनके खिलाफ जो छुआछूत थी उसके खिलाफ हरिजन सेवा संघ बनाई महात्मा गांधी जी ने। और ये कब बनाई? तो 1932 में इसको बनाया गया। और ये बात आपको याद रखनी है, हरिजन सेवा संघ अगर आपसे पूछा जाए नाम कब रखा गया, तो 1933 में तो नाम रखा गया था, लेकिन 1932 में इसको बना दिया गया था। हरिजन ये किसको कहा गया? हरिजन कहा गया हरि भगवान के जो अंग है उनकी बात यहां पर की गई है। ठीक है, चलिए आगे बात करें। अगला क्वेश्चन है national ice hockey championship wins by. तो 2021 की बात हो रही है, 2021 में national ice hockey championship organise हुई, कहां हुई? गुलमर्ग में ऑर्गेनाइज हुई। कहां पर? गुलमर्ग में ऑर्गेनाइज की गई। और ऑर्गेनाइज तो हो गई, लेकिन जीता कौन? तो आंसर हो जाएगा आईटीबीपी। आईटीबीपी के द्वारा इसको जीता गया। आईटीबीपी मतलब तिब्बतन जो हमारी पुलिस है उसकी बात हो रही है। तो इसकी फॉर्मेशन हुई थी 1962 में, ये बात भी आपको याद रखनी है। अगर बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स की बात की जाए तो 1965 में इसको फॉर्मेट फॉर्म किया गया था। तो हराया किसने है आईटीबीपी को? तो आईटीबीपी ने हराया है लद्दाख को। किसको हराया है? लद्दाख को। अगर यहां से यहां पे आपसे पूछा जा सकता है, करंट का क्वेश्चन है कि आईटीबीपी के इस समय हेड कौन है, तो आंसर हो जाएगा देशवाल जी रिटायर हो गए हैं, उनकी जगह ले ली है संजय अरोड़ा अरोड़ा जी ने। आगे बात करें, अगला क्वेश्चन है फॉर्मूला ऑफ वेवलेंथ। ये क्वेश्चन पूछा गया, फॉर्मूला ऑफ वेवलेंथ क्या है? तो आंसर यहां पर हो जाएगा वेलोसिटी अपॉन में फ्रीक्वेंसी, ये सही आंसर है। ए ऑप्शन यहां पर सही था। कुछ टाइम का भी बोल रहे थे ऑप्शन दिया हुआ है, लेकिन अब वो मुझे उनको भी याद नहीं था और फिर मैंने कुछ बनाने की कोशिश की, लेकिन आंसर यहां पर ए ऑप्शन सही है। ठीक है, अगर आपसे इस तरीके से भी दिया होता कि वेलोसिटी इनटू में टाइम, तो भी ये आंसर भी सही होता। हो सकता है ऐसा ही कुछ दिया हो पेपर में, लेकिन अब जिसने मेरे को क्वेश्चन बताए हैं उनको याद नहीं था कि क्या दिया हुआ है। ठीक है, आगे बात करें। अगला क्वेश्चन है who wins French Grand Slam 2021। तो French grand, grand slam tennis का जो होता है उसको कौन जीत गए हैं 2021 में? तो आंसर हो जाएगा कौन? नोवाक जोकोविच। नोवाक जोकोविच, सी ऑप्शन यहां पर सही है। ठीक है, नोवाक जोकोविच पहला जो ऑस्ट्रेलियन हुआ है, फ्रेंच हुआ है और विंबलडन हुआ है, तीनों को जीते हैं। और जो लास्ट वाला हुआ है वो कौन जीते हैं? डेनियल मेदवेदेव। डेनियल मेदवेदेव जीते हैं। कौन सा? लास्ट में होता है US grand slam. US grand slam को डेनियल मेदवेदेव जीते हैं। किसको हराकर? नोवाक जोकोविच को हराकर। ठीक है, आगे बात करें तो यहां पर मैंने लिस्ट लगा रखी है 2021 के, देखिए आप तीनों देखिए, नोवाक जोकोविच जीते हैं। अगर 2020 के आपसे पूछ लिए जाए तो आपको पता होनी चाहिए कि जो उसका विंबलडन हुआ था वो 2020 में ऑर्गेनाइज नहीं कराया गया था। तीन हुए थे उसमें भी, कौन कौन से? ऑस्ट्रेलियन को जीते थे नोवाक जोकोविच, यूएस को जीते थे डोमिनिक थिएम और फ्रेंच को जीते थे राफेल नडाल जी। ठीक है, महिलाओं की बात करें तो दो, अ, 2021 का महिलाओं, महिलाएं जीती हैं Wimbledon Ashleigh Barty, French Barbara, अ, रेजो, रेजोकोवा और नाओमी ओसाका ऑस्ट्रेलियन जीती हैं। ठीक है, चलिए आगे बात करें। अगला क्वेश्चन है FedEx Cup related to, FedEx Cup किससे रिलेटेड है? तो आंसर हो जाएगा गोल्फ से रिलेटेड है। अगर आपको आंसर नहीं पता तो आपको आगे ही बढ़ना था, क्योंकि ऑप्शन बहुत अलग अलग दिए हुए थे, आप इसमें गेस नहीं कर सकते थे। तो सी ऑप्शन यहां पर सही हो जाएगा। आगे बात करें, अगला क्वेश्चन है where is Harmandir Sahib located? तो आंसर यहां पर हो जाएगा पंजाब। पंजाब के अमृतसर में ये मंदिर लोकेटेड है। ठीक है, चलिए यहां पर आप देख सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो आपसे अनुरोध है चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और एटलीस्ट 10 से 20 लोगों को आप शेयर करेंगे, ऐसी आपसे उम्मीद करता हूं। धन्यवाद।